हेलो व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। तो जिस तरह से आपको पता है हमारे पास csharp की लेक्चर सीरीज चल रही है, तो आज csharp के अंदर हम बात करने वाले हैं एक नया और एक लेटेस्ट फीचर जिसका नाम है primary constructor. भाई देखो, आपने कंस्ट्रक्टर्स का टॉपिक तो csharp के अंदर पढ़ा होगा, अगर आपने नहीं पढ़ा तो उसका वीडियो मैंने अपने इस चैनल पे बनाया हुआ है, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से जाके उसको देख सकते हो। लेकिन आज हम यहाँ पे बात करने वाले हैं एक लेटेस्ट फीचर है csharp के अंदर जो कि csharp 12 के अंदर आया था, जिसका नाम है primary constructor. ठीक है, और भाई देखो मेरे पॉइंट ऑफ व्यू में ये एक बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल फीचर है csharp developers के लिए। और मज़े की बात बताऊं, बहुत सारे जो csharp developers हैं जिनके पास 8-10 साल का एक्सपीरियंस है, उनको ये कॉन्सेप्ट नहीं पता, क्योंकि ये एक नया फीचर है जो कि csharp developer की ज़िंदगी को बहुत ज़्यादा आसान बनाने वाला है। तो आपने मेक श्योर करना है कि इस वीडियो को एंड तक वॉच करना है। पर्सनली मुझे भी बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल ये कॉन्सेप्ट लगा जब मैंने इसको फर्स्ट टाइम पढ़ा। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट कि अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो और अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल भी सब्सक्राइब कर लो, इसके साथ साथ बेल का आइकन भी प्रेस कर लो, क्योंकि और भी बहुत सारे नई वीडियो csharp से रिलेटेड जितने भी लेटेस्ट फीचर्स हैं उनके ऊपर मैं इस चैनल के ऊपर लेके आने वाला हूँ। तो मैं हूं आपका सर मोहम्मद आदिल और अब हम अपना लेक्चर स्टार्ट करते हैं। तो भाई देखो, primary constructor in C sharp, ठीक है, इसके लेक्चर के ऊपर आने से पहले यहाँ पे मैं आपको कुछ बताना चाह रहा हूँ जो कि आपको लाजमी पता होना चाहिए, मतलब मस्ट नो। और वो क्या है, यहाँ पे देखो, primary constructor is introduced in C sharp 12 and it supports in dot net 8। इसका मतलब है जो आपका विजुअल स्टूडियो है ना वो अपग्रेडेड होना चाहिए, तभी आप आज के इस कॉन्सेप्ट primary constructor को यूज कर पाओगे, क्योंकि लेटेस्ट वर्जन csharp का क्या है आज की तारीख के अंदर csharp 12, और csharp 12 की जो सपोर्ट है वो हमें कहां पे मिलेगी, .net 8 के अंदर। तो जब भी हम विजुअल स्टूडियो के अंदर प्रोजेक्ट बनाएंगे तो आपने मेक श्योर करना है कि आपने वहां पे .net 8 फ्रेमवर्क को क्या करना है, सिलेक्ट करना है, ताकि आपको csharp 12 की सपोर्ट मिल जाए और उसके अंदर जितने भी लेटेस्ट फीचर्स हैं उनकी सपोर्ट आपको मिल जाए। तो अगर आपके विजुअल स्टूडियो के अंदर .net 8 की सपोर्ट नहीं है तो मैं रिकमेंड करूंगा कि आप उसको अपग्रेड कर लो, या तो उसका एसडीके वगैरह डाउनलोड कर लो, या फिर नया जो विजुअल स्टूडियो है कम्युनिटी वर्जन आप उसको डाउनलोड कर लो, उसके अंदर ये वाला फीचर मौजूद होगा, मतलब .net 8 उसके अंदर मौजूद होगा। ठीक है, तो अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो क्या कह रहा है, C sharp is upgrading continuously and has a lot of beneficial improvements for csharp developers. मतलब देखो यहाँ पे कह रहा है कि जो csharp programming language है ना वो कंटिन्यूअसली इवॉल्व हो रही है, मतलब कंटिन्यूअसली अपग्रेड हो रही है, और इसके अंदर ऐसी ऐसी इंप्रूवमेंट्स की जा रही हैं जो कि csharp developer के लिए बहुत ज्यादा यूजफुल है, फायदेमंद है। तो अब हम आते हैं primary constructor का प्रैक्टिकल, पहले मैं आपको बताता हूँ विजुअल स्टूडियो के अंदर, और उसके बाद इसके कुछ डेफिनेशन है, थ्योरेटिकल पॉइंट्स हैं, उसको हम कवर करते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले आ जाऊँ यहाँ पे विजुअल स्टूडियो में। तो यहाँ पे देखो मैंने अपना विजुअल स्टूडियो 2022 ओपन कर लिया है। तो यहाँ पे हम एक न्यू प्रोजेक्ट ले लेते हैं और यहाँ पे मैं सिलेक्ट करता हूँ कंसोल ऐप, मतलब कंसोल ऐप के अंदर मैं primary Constructor का कॉन्सेप्ट आपको प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करके दिखाता हूँ, ठीक है। तो कंसोल ऐप सेलेक्ट करना है और यहाँ पे एप्लीकेशन का नाम रख लेते हैं। मैं यहाँ पे इसको कह देता हूँ primary Constructor, ठीक है। primary Constructor मैंने यहाँ पे इसका नाम लिखा और उसके बाद हम नेक्स्ट करते हैं, ठीक है। और यहाँ पे देखो, यहाँ पे आपने लाजमी सिलेक्ट करना है .net 8, क्योंकि .net 6 के अंदर हमारे पास csharp 10 का वर्जन सपोर्टेड होता है, लेकिन 8 के अंदर हमारे पास csharp 12 का, अ, जो फीचर है वो सपोर्ट होता है। और ये जो कॉन्सेप्ट है ये हमारे पास .net 8 मतलब csharp 12 के अंदर सपोर्टेड है। तो आपने .net 8 को लाजमी सिलेक्ट करना है, क्योंकि अगर आप .net 6 का प्रोजेक्ट बनाओगे, 5 का या 3 का प्रोजेक्ट बनाओगे तो वहां पे ये फीचर अवेलेबल नहीं होगा, तो वहां पे आप इसको यूज नहीं कर सकते, ठीक है। तो .net 8 यहाँ पे सिलेक्ट करते हैं, अपना प्रोजेक्ट क्रिएट करते हैं। तो यहाँ पे देखो हमारा ये प्रोजेक्ट क्रिएट हो चुका है। तो सबसे पहले यहाँ पे देखो ये जो आपकी प्रोग्राम क्लास है इसके अंदर मैं मेन मेथड स्टाइल में इसको कन्वर्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पे देखो लेफ्ट साइड पे आओ, ये जो आइकन नजर आ रहा है इसके ऊपर क्लिक करो और यहाँ पे देखो एक मैसेज आ रहा होगा convert to program dot main style program, इसके ऊपर क्लिक करो। इससे क्या होगा कि वो मेन मेथड जो होता है, जो कि हम ट्रेडिशनली यूज करके आ रहे हैं, वो हमारे पास यहाँ पे आ जाएगा। तो भाई देखो अब मैं आपको primary Constructor का कॉन्सेप्ट समझाने के लिए मैं आपको दो चीजों में कंपैरिजन बताऊंगा। इसका मतलब कि हम पहले किस तरह से काम करते थे, मतलब primary Constructor से पहले हम किस तरह से काम करते थे, उसके बाद जब primary Constructor आया तो उसने हमारे लिए किस तरह से आसानी क्रिएट कर दी वो आपको बताऊंगा, ठीक है। तो उसके लिए मैं यहाँ पे क्या करता हूं, मैं इसी प्रोग्राम क्लास के नीचे एक दूसरी क्लास बना लेता हूं। आप चाहो तो सेपरेटली भी अपने प्रोजेक्ट के अंदर यहाँ पे राइट क्लिक करके ऐड पे जाके आप यहाँ से क्या कर सकते हो, एक न्यू क्लास ले सकते हो, ठीक है। लेकिन मैं इसी के नीचे बना रहा हूँ, प्रोग्राम क्लास के नीचे। तो यहाँ पे देखो मैं क्लास कहता हूँ और अपनी क्लास का नाम मैं यहाँ पे रखता हूँ स्टूडेंट, और इस क्लास के अंदर मैं एक नॉर्मल Constructor बनाता हूँ जिस तरह से हम बनाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो Constructor बनाने के लिए शॉर्टकट हम यहाँ पे यूज करते हैं सी टी ओ आर, यहाँ पे आके एंटर करते हैं। तो देखो Constructor आ गया, आपको पता है Constructor का वही नाम होता है जो आपकी क्लास का नाम होता है। और इसके अंदर अब देखो ये मैं पैरामीटराइज Constructor बना रहा हूं, तो उसके अंदर यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, देखो तीन पैरामीटर्स यहाँ पे बनाता हूँ। एक हो गया आईडी, दूसरा हो गया यहाँ पे स्ट्रिंग नेम, ठीक है, और तीसरा हो गया स्टूडेंट की एज, ठीक है। मतलब स्टूडेंट का आईडी, नेम और एज यहाँ पे मैंने ले लिया। और अब देखो यहाँ पे मैं इनकी जो वैल्यूज है ना, मतलब जब भी हम अपनी इस क्लास का ऑब्जेक्ट बनाएंगे तो जाहिर बात है इसके अंदर कुछ वैल्यूज पास करेंगे और उसे हम अपनी क्लास की फील्ड्स के अंदर क्या कर देंगे, असाइन कर देंगे। तो उसके लिए एक शॉर्टकट तरीका है। आप क्या करो, देखो आईडी के ऊपर आप माउस लेके जाओ, कीबोर्ड से प्रेस करो कंट्रोल प्लस डॉट। तो जैसे ही आप कंट्रोल डॉट करोगे तो यहाँ पे देखो आपको नजर आ रहा होगा create and assign field ID, आपने इसके ऊपर क्लिक करना है। तो जैसे ही क्लिक करोगे देखो क्या हुआ, एक यहाँ पे प्राइवेट फील्ड बन गई जिसका नाम क्या रख दिया है यहाँ पे आईडी, और यहाँ पे देखो इसी फील्ड के अंदर, मतलब ये जो यहाँ पे बनी है इसी के अंदर यहाँ पे देखो ये जो आईडी का पैरामीटर था Constructor का, वो इस फील्ड के अंदर क्या हो गया, इनिशियलाइज हो गया। ये एक शॉर्टकट तरीका है, ठीक है। तो इसी तरह आप नेम के लिए भी करेंगे, यहाँ पे आओ कंट्रोल डॉट, फिर यहाँ पे देखो create and assign field name, इसके ऊपर क्लिक करना है।
तो यहाँ पे देखो इसकी भी फील्ड आ गई और ये यहाँ पे इनिशियलाइज हो गया। फिर लास्ट रह गया एज, एज के ऊपर क्लिक करो, कर्सर लेकर आओ, कंट्रोल डॉट करो और यहाँ पे देखो इसके लिए भी आ रहा है create and assign field age. आपने यहाँ पे क्लिक करना है तो देखो तीनों के लिए फील्ड्स बन गई, प्राइवेट रीड ओनली फील्ड्स बन गई और यहाँ पे इनको हमने क्या कर दिया, इनिशियलाइज कर दिया, ठीक है। तो मतलब अब जब भी मैं ऑब्जेक्ट बनाऊंगा तो मैं ये तीनों चीजें Constructor में पास करूंगा और वो इन तीनों के अंदर यहाँ पे जाके असाइन हो जाएंगी। तो इनको गेट करने के लिए अब यहाँ पे देखो मैं एक गेटर फंक्शन बना लेता हूँ, पब्लिक वॉइड, और इसका नाम मैं यहाँ पे रख देता हूँ गेट स्टूडेंट। मतलब जो चीजें मैंने सेट करवाई हैं वो मैं यहाँ पे प्रिंट करवाऊंगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखो कंसोल डॉट राइट लाइन लिखते हैं और यहाँ पे मैं स्ट्रिंग इंटरपोलेशन यूज करूंगा। तो शुरू में मैं यहाँ पे डॉलर साइन लगा रहा हूँ और उसके बाद यहाँ पे देखो मैं कहता हूँ हेलो मिस्टर, और इसके बाद यहाँ पे देखो कर्ली ब्रैकेट, और कर्ली ब्रैकेट के अंदर ये जो हमारे पास नेम वाला वेरिएबल था ना, नेम वाला वेरिएबल यहाँ पे मैंने पास कर दिया। ये कौन सा वेरिएबल है, ये जो मैंने यहाँ पे इनके अंदर सेट किया था ना, ये मैं यहाँ पे कॉल कर रहा हूँ। क्योंकि देखो जो Constructor के पैरामीटर्स हैं उनका पहला लेटर क्या है, कैपिटल है, बाकी ये जो फील्ड्स हैं इनका पहला लेटर स्मॉल है, मतलब स्मॉल केस में। तो सेम इसी तरह यहाँ पे देखो हेलो मिस्टर, यहाँ पे नाम आ जाएगा और मैं कहता हूँ योर आईडी इज, ठीक है, और इसके बाद कर्ली ब्रैकेट ऑन करके यहाँ पे आईडी वाला वेरिएबल आ जाएगा और फिर यहाँ पे मैं कहता हूँ एंड एज इज, और उसके बाद कर्ली ब्रैकेट ऑन करके यहाँ पे एज वाला वेरिएबल मैं इस तरह से पास कर देता हूँ, ठीक है। तो इस तरह से मैं क्या करूंगा, यहाँ पे इसको गेट करूंगा, ठीक है। तो अगर यहाँ पे अब मैं अपनी स्टूडेंट क्लास का ऑब्जेक्ट बनाता हूँ, ठीक है, यहाँ पे देखो स्टूडेंट क्लास का ऑब्जेक्ट बनाता हूँ और इसका नाम रख देता हूँ S T D is equal to new, और उसके बाद यहाँ पे आ गया इसका Constructor, ठीक है। और Constructor हमारे पास यहाँ पे देखो कौन सा Constructor है, पैरामीटराइज Constructor है। तो मतलब Constructor कहाँ पे कॉल हो रहा है, यहाँ पे कॉल हो रहा है। तो इसका मतलब मुझे तीन चीजें पास करनी पड़ेंगी। सबसे पहले आईडी, आईडी मैं यहाँ पे कह देता हूँ 241, और उसके बाद नेम मैं अपना पास कर देता हूँ यहाँ पे आदिल, और यहाँ पे एज मैं पास कर देता हूँ अपनी रियल वाली एज पास कर देता हूँ 31, ठीक है। और उसके बाद जैसे ये तीन वैल्यूज मैंने यहाँ पे पास की, हमारा Constructor चलेगा यहाँ पे, और ये जो भी वैल्यूज मैंने Constructor के पैरामीटर में पास की वो हमारे पास यहाँ पे जाके असाइन हो जाएंगी, और इन्हीं तीनों वेरिएबल्स को मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, गेट कर रहा हूँ, प्रिंट करवा रहा हूँ, ठीक है। तो अब यहाँ पे मैं ये वाला मेथड यूज करूंगा जो मैंने बनाया था स्टूडेंट को गेट करने के लिए, कौन सा, गेट स्टूडेंट, ठीक है। तो अब यहाँ पे आके इसको रन करते हैं तो आप इसका रिजल्ट देखना। तो यहाँ पे देखो आपको रिजल्ट नजर आ रहा है, hello mister Adil, ID is 241, age is 31। मतलब जो चीजें मैंने यहाँ पे सेट करवाई थी बिल्कुल सक्सेसफुली यहाँ पे आ रही हैं। अब हम यहाँ पे बात करते हैं primary Constructor की, और मैं आपको ये बताऊंगा कि किस तरह primary Constructor हमारा ये वाला जो टास्क है उसको किस तरह से आसान बना देता है। भाई देखो, अगर मैं primary Constructor यूज करूंगा ना, तो ये वाला कोड, ये वाला जो मैंने हाईलाइट किया है, इसको हमें यूज करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। मतलब हमारी जो एफर्ट है वो बच जाएगी, क्योंकि अभी तो देखो जस्ट मैंने तीन वेरिएबल्स यूज किए ना, लेकिन स्टूडेंट के अंदर आपको पता है कि कितनी सारी फील्ड्स हमें बनानी पड़ती हैं स्टूडेंट से रिलेटेड। तो यहाँ पे देखो ये वाला पोर्शन मैं कर रहा हूं कमेंट, मतलब ये जो मैंने वेरिएबल्स बनाए और फिर Constructor के थ्रू उनको इनिशियलाइज करवाया, प्रॉपर्टीज को सेट करवाया, ये वाला काम हमें सारा ऑटोमेटिकली कौन करके दे देगा, primary Constructor, ठीक है। तो देखो इस कोड को मैं कमेंट कर रहा हूं, कंट्रोल के कंट्रोल सी, देखो गेटर ये जो है गेट स्टूडेंट, इसको मैंने कमेंट नहीं किया क्योंकि ये तो जरूरी है डेटा को प्रिंट करवाने के लिए, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखो primary Constructor हम कहाँ पे बनाते हैं भाई, देखो जहां पे मैंने अपनी क्लास का नाम दिया है ना, उस क्लास के नाम के आगे आपने सबसे पहले यहाँ पे पेरेंथीसिस लगाने और फिर ये जो तीनों चीजें हैं, कौन सी वाली, मतलब ये जो हमारे पास Constructor के अंदर हमने तीन पैरामीटर्स बनाए थे ना, आपने सिंपल इसको यहाँ से कॉपी करना है और कॉपी करने के बाद आपने इसके अंदर यहाँ पे पेस्ट कर देना है। तो ये बन गया हमारा primary Constructor. तो भाई देखो जैसे ही यहाँ पे इन तीनों को मैंने अपने primary Constructor के अंदर रखा, इसका मतलब अब हमें ये वाला काम करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जैसे ही आपने primary Constructor यहाँ पे बनाया तो ये ऑटोमेटिकली इसकी फील्ड्स भी क्रिएट कर लेगा और Constructor के थ्रू उन्हें इस तरह से इनिशियलाइज भी करवा देगा। इसका मतलब आपको ये सारा कोड लिखने की जरूरत नहीं है, ये सारा काम आपका ऑटोमेटिकली यहाँ पे ये primary Constructor कर देगा। Primary Constructor इसको क्यों कहा जा रहा है, क्योंकि ये मेन Constructor है, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट है primary Constructor का। अच्छा फिर यहाँ पे देखो, यहाँ पे मैंने इनका पहला लेटर कैपिटल रखा हुआ है ना, लेकिन यहाँ पे देखो ये जो मैंने नीचे यहाँ पे पास किए थे यहाँ पे एरर आ रहा है, क्योंकि यहाँ पे हमें इन सब का जो पहला लेटर है वो कैपिटल रखना पड़ेगा, नेम का एन, आईडी का आई और फिर लास्ट में हमारे पास एज का ए कैपिटल रखना पड़ेगा। क्योंकि यहाँ पे देखो ये जो मैंने अपने यहाँ पे primary Constructor बनाया था, इसके जो यहाँ पे मैंने नाम रखे हैं ना, उसी से रिलेटेड मैं यहाँ पे इसको क्या करूंगा, कॉल करूंगा, ठीक है। और अब देखो, अब इसका रिजल्ट देखें तो रिजल्ट आपको सेम मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे देखो मैंने डेटा पास किया हुआ है ना, तो अब ये जो डेटा है ये बेसिकली हमारे इस primary Constructor के अंदर जाके स्टोर होगा और ये वाला काम ऑटोमेटिकली हमें ये करके दे देगा और फिर उसके बाद हम यहाँ पे इसको प्रिंट करवा लेंगे, ठीक है। तो एप्लीकेशन को रन करते हैं, आप इसका रिजल्ट देखना। तो ये देखो रिजल्ट आपको बिल्कुल सेम मिल रहा है, लेकिन आप देखो कोड हमारा कितना ज्यादा क्या हो गया, कम हो गया। तो इसलिए मैंने कहा था कि ये जो कॉन्सेप्ट है primary Constructor का, ये जो csharpdevelopers हैं उनकी जिंदगी को आसान बना देगा। लेकिन भाई एक इसमें लिमिटेशन है, वो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। भाई देखो आपको पता है ना, जब भी हम इस तरह का काम करते हैं, ठीक है, ये वाला जब भी हम काम करते हैं, मैं इसको अनकमेंट करता हूँ, तो हम यहाँ पे this keyword का भी यूज करते हैं, ठीक है। मतलब हम यहाँ पे आपने अक्सर देखा होगा this keyword का भी यूज करते हैं। मतलब अगर हमारे पास यहाँ पे देखो इसका जो लेटर है वो मैं कैपिटल कर देता हूँ इन तीनों का, ठीक है, तीनों का लेटर यहाँ पे कैपिटल कर देते हैं, ठीक है, और नीचे आके यहाँ पे हम इसको भी कैपिटल कर देते हैं, क्योंकि अब जो पैरामीटर्स हैं Constructor के और जो हमारी फील्ड्स हैं उनका जो केसिंग है वो सेम है, ठीक है। तो यहाँ पे इसको मैं एन कैपिटल कर देता हूँ, ठीक है। फिर सेम इसी तरह यहाँ पे भी हम this keyword लगा लेते हैं, ठीक है। तो देखो हम नॉर्मली इस तरह से भी यहाँ पे करते हैं ना, ये देखो इसको भी अनकमेंट कर लेता हूँ ब्रैकेट को, ठीक है। मतलब हम this keyword भी यहाँ पे यूज करते हैं ना, और फिर जब हम इसको कॉल करते हैं तो यहाँ पे हम this keyword भी लगाते हैं। इस तरह से हम यहाँ पे this dot भी कर लेते हैं, ठीक है, यहाँ पे this dot I D कर देते हैं और फिर लास्ट में this dot as कर लेते हैं, ठीक है, इस तरह से कर लेते हैं ना।
तो देखो ये जो मैंने primary Constructor बनाया था, अगर मैं इसको दो मिनट के लिए यहाँ से हटाऊं, ठीक है, मैं इसको यहाँ से कट करता हूं, तो देखो हम इस तरह से भी करते हैं ना this keyword का यूज करके। लेकिन भाई देखो अगर आप यहाँ पे primary Constructor यूज करोगे, ठीक है, इस तरह से, सही है, तो ये वाला कोड मैं यहाँ से हटा देता हूँ, कंट्रोल के कंट्रोल सी कर देता हूँ। लेकिन भाई अब यहाँ पे देखो, अब अगर इन पैरामीटर्स को गेट करने के लिए यहाँ पे मैं this keyword का यूज करूंगा तो यहाँ पे देखो एरर आ रहा है, ठीक है। देखो मैं माउस लेके जाता हूँ नेम के ऊपर, तो देखो क्या कह रहा है, student does not contain a definition for name and no accessible extension method for name. मतलब यहाँ पे ना आपको this keyword का यूज नहीं करना। अगर आप इस तरह से primary Constructor का यूज कर रहे हो तो आपको यहाँ से this keyword हटाना पड़ेगा, ठीक है। देखो यहाँ से भी आप इसको हटा दो और फिर उसके बाद आप यहाँ से भी इसको हटा दो, ठीक है। तो अब आपके पास ये बिल्कुल सही तरह से काम करेगा। देख रहे हो कोड कितना ज्यादा बच गया, मैं रन करके दिखा देता हूं। तो ये देखो अभी भी बिल्कुल सही तरह से हमारा काम हो रहा है यहाँ पे, ठीक है। तो ये पॉइंट आपने याद रखना है। अच्छा एक और चीज भाई, अगर किसी ने एंटिटी फ्रेमवर्क का कॉन्सेप्ट यूज किया हुआ है, मतलब डेटाबेस कनेक्टिविटी के लिए एंटिटी फ्रेमवर्क का कॉन्सेप्ट यूज किया हुआ है, तो वहां पे अक्सर हम क्या करते थे, वहां पे हम Constructor बना के, मतलब इसी तरह से हम Constructor बनाते थे और वो जो उसका डीबी कॉन्टेक्स्ट होता था उसे हम इसी तरह एक प्राइवेट फील्ड के अंदर क्या करते थे, इनिशियलाइज करते थे, सेट करते थे। तो वहां पे वो वाला काम भी आप यहाँ पे primary Constructor की मदद से कर सकते हो। मतलब एंटिटी फ्रेमवर्क के अंदर वो जो डीबी कंटेक्स्ट के लिए हम Constructor बनाते थे ना, ठीक है, तो वो काम भी आप यहाँ पे primary Constructor के अंदर इस तरह से कर सकते हो। और फिर इसका जो भी वेरिएबल है वो आप चाहे गेट मेथड में यूज करो, पोस्ट में यूज करो, पुट में करो, डिलीट में करो, जहां जहां वो डीबी कंटेक्स्ट आप यूज कर रहे हो वहां पे आप इस वेरिएबल को यूज कर सकते हो। मतलब वहां पे हमें इस तरह का काम करने की जरूरत नहीं है क्योंकि वहां पे भी हम primary Constructor का कॉन्सेप्ट यूज कर रहे हैं, ठीक है। तो ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपको मालूम होना चाहिए। अब आते हैं इसकी डेफिनेशन के ऊपर, यहाँ पे आ जाओ, ठीक है, ये वाला पॉइंट तो हो गया, आगे आ जाओ। अब यहाँ पे देखो primary Constructor के बारे में क्या कह रहा है। देखो csharp 12 के अंदर ये फीचर इंट्रोड्यूस हुआ, ये तो आपको क्लियर हो गया। फिर देखो यहाँ पे क्या कह रहा है, this features aims to simplify, मतलब ये जो primary Constructor का फीचर है ये किस चीज को टारगेट करता है कि भाई मैं उसको सिंप्लीफाई कर दूं, आसान बना दूं। किसको सिंप्लीफाई कर दूं, यहाँ पे देखो the initialization of properties in classes specially for classes with many properties. मतलब ये जो फीचर है primary Constructor, ये हमारा कौन सा काम आसान कर देता है, जब हम अपनी प्रॉपर्टीज की इनिशियलाइजेशन करते हैं क्लास के अंदर। क्योंकि भाई आपको पता है हमारी ऐसी क्लासेस भी होती हैं जिसके अंदर बहुत सारी प्रॉपर्टीज होती हैं, तो जब बहुत सारी प्रॉपर्टीज होंगी तो उनके लिए मुझे फील्ड्स भी बनाना पड़ेगा, Constructor के अंदर उनको बार-बार इनिशियलाइज भी करना पड़ेगा। तो इसी चीज से बचने के लिए हम यहाँ पे ये वाला जो कॉन्सेप्ट है जो कि बहुत ज्यादा यूजफुल है, जिसका क्या नाम है primary Constructor, उसको हम यूज करते हैं, ठीक है। फिर आगे आ जाओ, अब यहाँ पे देखो क्या कह रहा है, A primary constructor is a new feature in C sharp 12 that allows you to define and initialize properties directly within the constructor parameter list. मतलब यहाँ पे constructor parameter list किसको कह रहा है, यहाँ पे देखो ये जो मैंने पोर्शन बनाया है ना, इसको कहा जा रहा है constructor पैरामीटर लिस्ट। मतलब आपने सिर्फ ये वाला कोड यहाँ पे लिखना है constructor पैरामीटर लिस्ट के अंदर, बाकी ये वाला काम आपका ऑटोमेटिकली हो जाएगा, ठीक है। तो यही पॉइंट यहाँ पे बता रहा है। फिर यहाँ पे देखो क्या कह रहा है, this feature eliminates the need for repeated code and makes your code more concise and readable. मतलब इस फीचर से क्या होगा कि जो कोड हमें बार-बार लिखना पड़ता है ना हर प्रॉपर्टी के लिए, हर फील्ड के लिए, वो एलिमिनेट हो जाएगा, खत्म हो जाएगा, और इसके थ्रू हमारा कोड बहुत ज्यादा कंसाइज हो जाएगा, मतलब कम हो जाएगा और रीडेबल भी हो जाएगा। मतलब हमें खुद पता चल जाएगा कि भाई इसके अंदर सारा काम ऑटोमेटिकली हो रहा है, ठीक हो गया। तो यहाँ पे हमारा ये लेक्चर हो गया वाइंड अप। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो मेरा चैनल जरूर सब्सक्राइब करके जाना, इसके साथ साथ बेल का आइकन भी प्रेस करना, क्योंकि और भी बहुत सारी वीडियोस नए csharp के जो लेटेस्ट वर्जन है उससे रिलेटेड इस चैनल के ऊपर मैं लेके आने वाला हूँ। तो मुझे अपनी दुआ में याद रखना, मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए दीजिए इजाजत, अल्लाह हाफिज।